जदि आपके घर में पीपल का पोधा उगता है या आपके घर के छट पर बराबर कववा आकरके बढ़ता है, काउं काउं करता है और आपके घर के अगल वगल में जिदी कुट्ता रोता सुनाई पड़ जाए तो आप समझिए कि हमारे घर में पित्री दोस है जिदी आपके घर का पुल्शी का पौदा एक फैक सुख जाए वो हरा भरा है लेकिन एकदम मर जाए सुख जाए और आपके घर में बेटे बेटियों के विबाह में अलचन आ रहा हो तो समझिए कि हमारे घर में पित्री दोस है तो पित्री दोसे मुक्ति पाने के लिए जैसे ही पित्री पत्र प्रारंब होगा आप पित्रों को तरपन निस्षित रूप से करें जलासै या नदी जदी आपके बगल में हो तो नदी में बैठ करकि अपने पित्रों का नाम गोत्र का उचारन करें और जल के साथ तील मिलाएं और अपने पित्रों का तरपन करें तरपन करते समय कूस अवस्य धारन करें पूस और गंगा की मट्टी निस्चित रूप से धारन करके आप पित्रों का तरपन करें आपको पित्री दोस्ट से निस्चित रूप से मुक्ती मिलेगी